Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ green tea. I am sure आप लोगों में से बहुतों को पता होगा कि ये green tea कैसे बनती है, पर ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्हें green tea बनाने का सही तरीका नहीं पता है। तो फिर शुरू करते हैं। ये मैंने लिए हैं ये लिप्टन के green tea, ये लेमन हनी फ्लेवर वाले, और ये हैं टेटले के green tea या लूज लीफ वाले हैं। मैं दोनों का यूज करके बताऊंगी कि हमें कैसे green tea बनाना है। अब मैंने लिया एक सॉसपेन जिसमें हमें पानी को बॉईल करना है, और मैंने, मैं दो कप बनाने वाली हूँ, तो मैं यहाँ दो कप पानी लूँगी। आप मेज़र करके लीजिए, मुझे फ़िलहाल इसका अंदाज़ है कि मैंने कितना लिया है। और मैं ये दिखाने वाली हूँ खोल के कि ये अंदर से कैसा रहता है। ये लिप्टन का ये green tea, ये वाला फ्लेवर पर्सनली मुझे उतना पसंद नहीं है, पर फिर भी मैं ये अभी यूज कर रही हूँ। इसके दूसरे फ्लेवर भी आते हैं, प्लेन वाला मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप अपने हिसाब से वो देख लीजिए कि आपको कौन सा यूज करना है। पर ये हनी वाला मुझे पर्सनली पसंद नहीं आया, तो इसलिए मैं बता दे रही हूँ आपको। और green tea के बेनिफिट्स आपको पता ही होंगे, फिर भी मैं बता देना चाहती हूँ। green tea सबसे पहला तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है। आजकल हम सभी पतले और फिट रहना चाहते हैं, तो यह फ़ैट बर्निंग है। इसका यूज करने से ज़रूर, उम, फ़ैट बर्न होने में हेल्प होती है। मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि मैं डेली green tea लेती हूँ। और हमारा पानी एकदम अच्छे से बॉईल हो चुका है। इसमें बहुत अच्छा बॉईल पानी चाहिए। मैंने इस कप में इस टी बैग को डाल के उसमें पानी डाल दिया और हमें इसे इमीडिएट ढक देना है किसी भी चीज़ से, क्योंकि ये जो इसके वेपर उड़ रहा है ना, वो green tea के जो अच्छे चीज़ होते हैं वो भी वेपर बन के इसके साथ में उड़ने लगते हैं। तो इसलिए हमें इसे ढक देना चाहिए जब भी green tea बनाएं। और बहुत लोग क्या करते हैं, इसे पानी में पत्ती डाल के इसे नॉर्मल चाय पत्ती की तरह खौलाने लगते हैं। ये सही प्रोसेस नहीं है green tea बनाने का, ऐसा आप बिल्कुल नहीं करें। वो एकदम कड़वा हो जाता है और वो green tea नहीं बनता है। हम उसकी अच्छी प्रॉपर्टी को भी वैसे करने से ख़त्म कर देते हैं। और जो ये मैंने दूसरा लूज वाला लिया, उसे पानी में डाल के उसे भी मैंने ढक करके रख दिया। और आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि आप ऐसा करने के बाद उसे ढक दें, कम से कम पाँच मिनट के बाद हम इसका यूज कर सकते हैं। और अभी इसका कलर देखिए कितना लाइट सा कलर है। पाँच मिनट के बाद भी मैं दिखाऊंगी इसका जो नेचुरल कलर है वो कैसा आएगा। और आप बिल्कुल भी बिल्कुल भी green tea को नॉर्मल चाय की तरह खौलाने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करें।
और ये देखिए, ये लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं और ये हमारा green tea रेडी है। बस, है ना एकदम आसान सी रेसिपी। फिर भी बहुत लोग गलत तरीके से green tea बनाते हैं तो ये वीडियो मैंने उन लोगों के लिए बनाया है। और यह जो लूज वाला था वो उसका भी टाइम हो चुका है पाँच मिनट। हमें इसे छान लेना है और हो गई हमारी green tea रेडी। और green tea एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। जिन लोगों को टाइप टू डायबिटीज़ है, उनके लिए तो यह रामबाण है। इवन ये कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ में भी बहुत फ़ायदे करता है। जो लोग नॉर्मल चाय नहीं पीते हैं, उन्हें भी डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आप ज़रूर अब चाय पीजिए तो green tea तो के तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। इसलिए आप इसे एक कप अपनी डाइट में ज़रूर से इस्तेमाल कीजिए, शुरू कीजिए लेना। और जिन्हें तब भी इनका स्वाद कड़वा लगता है, उन्हें मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसमें थोड़ा सा नेचुरल हनी वो ऐड करके, जैसे मैं ले रही हूँ, मैंने एक कप में वो हनी डाला है, ऐड करके उसका यूज कर सकते हैं। इवन green tea के बहुत सारे स्टडीज़ आए हैं, उनमें एक स्टडी यह भी है कि यह हमारे माइंड के जो एजिंग होने की प्रोसेस है उसे भी स्लो करती है। तो जब इतने सारे बेनिफिट्स हैं तो हमें इसे डाइट में क्यों नहीं लेना चाहिए। दवाई जो हम लोग खाते हैं वह तो कड़वी होती है, लेकिन हमें पता होता है कि वह हमारे हेल्थ के लिए अच्छा है, इसलिए हम उसे लेते हैं। तो दवाई खाने से बेटर है कि हम green tea पिएँ। और मैंने जो ये टी बैग है उसे भी नहीं फेंका, फ्रिज में रख दिया है। इसका यूज जिनकी आईज पफ़ी हो जाते हैं या फिर जो ऑफिस से आने के बाद आँखों पे थकावट होती है ना, ये ठंडे टी बैग्स वो अपनी आँखों पे रखें, उनकी आँखों को बहुत सुकून मिलेगा और रिलैक्स मिलेगा। और ये बचे हुए जो लूज वाले green tea हैं इन्हें भी नहीं फेंके। मैं कोई भी पार्ट नहीं फेंकती हूँ, इसलिए मैं आप लोग को भी अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। इस टी लीफ को चलती हूँ मैं दिखाने मैं इसका क्या करने वाली हूँ। ये जो मेरे खिले खिले गुलाब देख रहे हैं ना, इसका सीक्रेट यही green tea के ये लीव्स जो बच जाते हैं उन्हें मैं सुखा करके इनकी जड़ों में डाल देती हूँ। अगर आप ऐसा नहीं करें तो इसे मिट्टी में, नॉर्मल मिट्टी में मिला के रख दें और कुछ दिनों के बाद, दस पंद्रह दिनों के बाद उस मिट्टी में पौधे लगाएं। वो मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो जाएगी। और आपको एक बात और कहनी है, मेरी वीडियोज आपको पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना भूलिएगा नहीं। और थैंक्स फॉर वॉचिंग, और बने रहिए इसी तरह मेरे साथ।